नवी मुंबई की बढ़ती अबादी के साथ वहां जोर शोर से कंस्ट्रक्शन का काम शुरू हो गया इनी में से एक विल्डें के कंस्ट्रक्शन में काम करती थी नंदिनी जो एक एंजिनियर थी ये नंदिनी का फर्स प्रोजेक्ट था एज एंजिनियर इसलिए वो बहुत एक्साइटिड थी अब तक का काम तो बहुत अच्छा चल रहा है उमीद है अगले छे महीने में बिल्डिंग का बेसिक कंस्ट्रक्शन फिनिश हो जाएगा और फिर मेरे करियर में अच्छी प्रोग्रेस होगी इंजिनियर साइबा करियर के चक्कर में ये मत भूल जाना कि आपका एक हस्बेंट भी है जो आपका घर में वेट कर रहा है याद है अभी निकलने ही वाली थी और आपका कॉल आ गया चलिए आप फोन कट करिए मैं आती हूँ नंदिनी हर दिन कई घंटों तक साइट पर बैठ कर काम सुपरवाइस किया करती थी छे महीने बीट गए और अब बिल्दिंग के सामने लॉबी के कंस्ट्रक्शन के लिए फाउंडेशन का काम शुरू था अराम से मनोच संभाल कर जी मैडम नंदिनी को सारे वरकर की बहुत फिकर रहती थी एक दिन नंदिनी हाफ डे में ही साइट से चली गई नंदिनी को घर पहुँचकर बहुत सारी तयारियां करनी थी क्योंकि आज उसकी शादे की पहली अनिवर्सरी थी नंदिनी ने अपना घर डेकुरेट किया और फिर अपने हस्बिन के लिए उसकी फेवरेट डेशिस बनाने लग गई सब कुछ हो जाने के बाद नंदिनी ने एक बहुत अच्छी ड्रेस पहनी और अब वो रेडी थी थोड़ी देर में विरोध घर आ गया सुप्राइज हैपी अनिवर्सरी विश्यू था सेम मुझे लगा था तुम भूल गई थी ऐसे कैसे हो सकता है मिस्टर हजबन कि मैं अपनी अनिवर्सरी ही भूल जाओ मैं तो तुम्हारे गिफ्ट की तयारी पिछले एक हफटे से कर रही हूँ ये देखो तुम्हें फोटाग्रफी का शौक है विनोथ ने नंदिनी को डाइमन नेकलिस गिफ्ट किया जो देखकर नंदिनी बहुत खुश थी वो लोग आपस में बात कर ही रहे थे कि अचानक नंदिनी का फोन बजा एक मिनिट विनोथ साइट से फोन है हलो हां मुकेश बोलो क्या कैसे सुभा तक तो सब ठीक था ठीक है मैं आ रही हूँ तुम अभी जाओगी साइट पे एक प्रॉब्लम हो गई है और जिन जाना पड़ेगा मैं दो घंटे में आ जाओँगी तब तर तुम फ्रेश हो जाओ प्लीज ठीक है पर जल्दी आना नंदिनी अपने घर से साइट के लिए निकली वो कंस्ट्रक्शन साइट पर पहुँची और वहां के सूपरवाइजर ने नंदिनी को प्रॉब्लम बताई पर टेरिस का काम तो एक महीने पहले ही हुआ था अचानक वहां के वाल में क्रैक कैसे आ सकता है यही नहीं समझा रहा है मैडम आप चलकर खुद देख लीजे ठीक है चलो देखते हैं नंदिनी सूपरवाइजर के साथ उपर गई और वहां दीवार पर आई हुई क्रैक देखने लगी मैडम अगर इस वाल पे और लोड आया तो पूरी बिल्डिंग की वाल में क्रैक आ जाएगा पर यह क्रैक क्यों आया यह पता नहीं चल रहा है नंदिनी सूपरवाइजर की ओर मुड़ी और अचानक उसका पैर फिसला और उसका बैलेंस बिगर गया मैडम नंदिनी सीधा लॉबी की कंस्ट्रक्षन की रौड पर गिर गई और वो रौड नंदिनी के आरपार हो गई नंदिनी को बड़ी दर्थनाक मौट मूट नहीं अक्सर नंदिनी की फोटो देखकर रोया करता था कंस्ट्रक्षन का काम रुका नहीं वो चलता रहा लेकिन सूरच ज़नने के बाद लोगों को लंडी रेधी चीख सुनाई देती तैसे बिल्डिंग के कंस्ट्रक्षिन का काम पूरा हुआ वहाँ लोग आकर रहने लगे लेकिन खार रात लोग लंडी रेधी चीखों से सहन जाते थे फिर कुछ महीने बाद यहां एक औरत रहने आई मधुलिका मधुलिका एक मेडियम थी मतलब वो आत्माओं से बाते भी कर सकती थी और आत्माएं उसके शरीर में दाखिल भी हो सकती थी एक रात मधुलिका ने नंदिनी की आत्मा की चीक सुनी वो उसके शामें दौर पड़ी मदु दिका ने वेखा कि नंदिनी की आत्मा रो रही थी क्या हुआ तुम रो क्यों रही हो क्या तुम मुझे देख सकती हो हाँ पर कैसे क्योंकि मैं एक मीडियम हूँ इंसानों और आत्माओं के बीच तुम्हारी आत्मा यहां कैसे आ गई नंदिनी की आत्मा ने उसे अपनी कहानी सुनाई ओ, तुम्हारे साथ बहुत बुरा हुआ पर तुम्हारी आखरी विश क्या थी? जो अधूरी रह गई, जो तुम यहीं फस गई? मैं अपने हस्बन को अपने हाथ से खाना खिलाना चाहती थी लेकिन उसे पहले ही मेरी मौत हो गई मैं तुम्हारी ये विश पूरी कर सकती हूँ और तुम्हें मुक्ती भी दिलवा सकती हूँ क्या? ये सच में हो सकता है? हाँ, अगले पूर्निमा को मैं तुम्हें बुलाऊंगी तुम्हें मेरी बॉडी में एंटर करना है अगले दिन मधुलिका विनोच से मिलने उसके घर गई आप नंदिनी के हस्बेन है ना? जी हाँ, पर शहद आप नहीं जानती कि नंदिनी को मरे हुए काफी वक्त हो गया है मैं जानती हूँ और ये भी कि अब तक नंदिनी को मुक्ती नहीं मिली मैं एक मीडियम हूँ मतलब इंसानों और आत्माओं के बीच का दर्वाजा मैं आपको भी देख सकती हूँ और आत्माओं को भी और कल ही मैं नंदिनी की आत्मा से मिली थी आत्मा? विनोच, नंदिनी को अब तक मुक्ती नहीं मिली क्योंकि उसकी लास्ट विश अब तक अदूरी है वो तुम्हें अपने हाथ से डिनर खिलाना चाहती थी जब तक उसकी लास्ट विश पूरी नहीं होगी उसकी आत्मा भटकती ही रहेगी लेकिन अब ये कैसे पॉसिबल है? पॉसिबल है शायद इसलिए मुझे उस बिल्डिंग में लाया गया मैं एक मेडियम हूँ कोई भी आत्मा मेरे बुलाने से मेरी बॉड़ी में आ सकती है और अगली पूर्निमा को नंदिनी की आत्मा मेरे शरीर में होगी तब वो तुम्हें खाना खिलाएगी शायद रोईगी भी पर इससे उसे मुक्ति मिल जाएगी इसलिए आपको अगली पूर्निमा की राद मेरे खार आना होगा मैं जरूर होगा विनोर को सहनगूते देकर मदुलिका वहां से चली गई पूर्निमा का दिर आया और मदुलिका ने सुबह से तैयारियां शुरू कर दी उसने जमीन पर पैंटिगन बनाया अलग-अलग पत्थर रखे और शाम से ही मेडिटेशन में बैठ गई लग-बग साथ बजे उसके घर की डोर बेल बजी और विनोर दा गया अब जैसे ही मेरा मेडिटेशन खतम होगा मैं नंदिनी को बुलाऊंगी फिर इस रूम की लाइट्स बंद हो जाएगी और हवा तेज हो जाएगी और तब नंदिनी मेरी बॉडी में प्रवेश कर चुकी होगी ये खाना मैंने बना कर रखा है नंदिनी आपको ये खिलाएगी और देन बेहोश हो जाएगी बस उसे मुक्ति मिल जाएगी उसे कोई दखली हैं तो नहीं होगे ना नहीं ठीक है और फिर मदिनी का मॉडिटेशन करने लगी कुछ देर बाद नंदिनी नंदिनी तुम्हारा विनोद आ गया है बस इतना भोलते ही हवाएं तेज हो गई कम्रे की लाइट्स के बन चालू होने लेकिए और अब जब मदिनी का में आँखे फोली तो विनोद विनोद मैं तुम्हारी नंदिनी हूँ नंदिनी रो मत विनोद वरना मैं भी अपने आपको सम्हाल नहीं पाऊंगी बहुत देर तक दोनों एक दूसरे को देखकर रोते रहे नंदिनी तुम्हारी आखरी विश्ष और विनोद ने नंदिनी के सामने प्लेट रख दी नंदिनी ने रोते हुए एक रोटी का पीस तोड़ा और सबजी में डुबोकर विनोद को खिला दिया विनोद रोता हुआ खाना खा रहा था नंदिनी उसे खिलाती गई और वो खाता गया अब मेरी जानी का समय हो गया है नंदिनी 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 और फिर नंदिनी बेहोश हो गई विनोद कुछ दिर तक रोता रहा और फिर उसने मदूलिका के चेहरे पर पानी मारा आप ठीक है? जी हाँ अब नंदिनी को मुक्ती मिल गई अब उसकी चीह कभी किसी को सुनाई नहीं देगी विनोद ने अपने आसू पोचे धाइंकियो दिल्ली की एक आम सोसाइटी में रहता था व्यास परिवार जिसमें थी मम्मी अनीता और उनकी बेटी प्रिया अरे प्रिया तुम अपना टिफिन भूल गई ममी रहने दो अब मुझे लेट हो रहा है मेरे फ्रेंट्स मेरा वेट कर रहे है मैं कैंटीन में कुछ खा लूँगी ओहो ये आज कल की बच्चे भी न तब ही उनकी पडूसी बाहर आई बिल्कुल सही मिसिस व्यास मेरा बेटा भी बिल्कुल ऐसा ही है देखिये न, सुभा से उसके लिए टिफिन तयार कर रही थी और वो टिफिन छोड़ कर चली गई मैं समझती हूँ आप पर क्या बीद रही है आज कल के बच्चे होते ही ऐसे हैं अनीता और सुशिला रोज अपने अपने घरों से बाते किया करती थी साल बीद गए पर इनका रूटीन नहीं बदला इनके घर इतने नजदीक थे कि इन्हें गप्पे मारने के लिए घर से बाहर भी नहीं निकलना पड़ता था लेकिन एक रात इस सोसाइटी में एक चोर आया उसने देखा कि सब घरों की कोई न कोई लाइट चालू है लगता है ये सब लोग अभी तक जगे हुए है मुझे बाद में आना चाहिए लेकिन तभी उसकी नजर अनीता के घर पर पड़ी ये घर में शायद कोई नहीं है इससे अच्छा मौका नहीं मिलेगा चोर पाइब के सहरे उपर चड़ने लगा उपर चड़कर उसने एक तार की मदद से खिड़की की कुंडी खोल दी लेकिन जैसे ही वो अंदर गया तो उसकी आँखे पटी के पटी रह गई उसके सामने अनीता और प्रिया की लाश थी चोर पसीना पसीना हो गया उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे चोर वापस पाइब के रास्ते उत्रा और भागने लगा वो सीधा पॉलिस स्टेशन गया और वहां के इंस्पेक्टर को सब कुछ बता दिया हो सकता है चोरी करते वक्त तुमने ही उन दोनों का खुन किया हो और अब बचने के लिए हमारे पास आये हो नहीं सर ऐसा कुछ नहीं है वो लाशे देखकर मैं डर गया और सीधा यहां आ गया मैं चोर हूँ सर हत्यारा नहीं इसको गिरिफतार करो हवलदार अगले दिन इंस्पेक्टर फॉरेंसिक एक्सपर्ट से मिलने गए सर इन दोनों की मौत को तीन महीने हो गए है वाट ये लोग तीन महीने से मरी हुई है और लाश से कोई बद्बू भी नहीं आ रही यही तो मुझे भी समझ में नहीं आ रहा है सर अब तक तो लाश काड डीकंपोस होना स्टार्ट हो जाना चाहिए था और मरने की वज़ा चाकू से प्रिया को किसी और नचाकू मारा है और अनीता ने अपने आपको ऐसा भी तो होसकता है कि अनीता ने प्रिया को मारने के बाद खुद को मार लिया हाँ, इसके चांसेस बहुत ज्यादा है ठीक है सर यहाँ से निकल कर इंस्पेक्टर सुशीला के घर पहुचे सर, उन दोनों को किसने मारा? यही तो पता करना है फिर यह बताए, तीन महीने से आपका बगलवाला घर बंद है तो आप लोगों को शक नहीं हुआ नहीं सर, कल तक तो सब ठीक था सब ठीक था? अभी कल ही तो मेरी बात मिसेस व्याद से हुई थी वाट, यह कैसे पॉसिबल है? उन दोनों को मरे हुए तीन महीने हो गए क्या? नहीं सर, आप चाहो तो किसी से पूछ लेजिए वो दोनों कल तक जिन्दा थी, कल मैंने प्रिया को भी देखा था ये सुनकर इंस्पेक्टर के होश उड़ गए उससे समझ नहीं आ रहा था कि ये कैसे हो सकता है इंस्पेक्टर ने और लोगों से पूछा सर, कुछ तो गढ़बढ है क्यों? क्या हुआ? आज भी उस घर की लाइट्स ओन रहती है रोज अगर बत्ती की खुश्बू आती है ऐसा लगता है कि कोई वहाँ है पर पता नहीं कौन लेकिन हमने तो वो घर सीड़ किया था सर, आप खुदी इन्वेस्टिगेट कर लीजिए ठीक है, आज रात मैं खुद वहाँ आँगा सुशीला वहाँ से चली गई और इंस्पेक्टर असमंजस में फंस गया उस रात इंस्पेक्टर और हवलदार अपनी जीब घर से कुछ दूरी पर लगा कर बैठे थे सर, अब तक तो सब ठीक ही लग रहा है और वैसे भी हमने घर सील किया है कोई कैसे घर में जा सकता है ये केस बहुत अजीब है मर के तीन महीने हो गए और लोगों का कहना है कि वो लोग सिंदा थे कुस तो गलबड है संजे हमें पता लगाना ही पड़ेगा ठीक है सर, आप चाहो तो सोजाओ मेरी नजर है उस घर पर नहीं संजे इस केस ने मेरी नींद उड़ा दी है मुझे कहा नींद आईगी तो चलिए सर, आप और मैं फोन पे सनेक और लैडर का गेम खेलते है ये अच्छा एडिया है हम जगे भी रहेंगे और एंटर च्रीक डेड़ का गेम ही रहे थे कि अचानक अनीता के गिर की लाइट्स आउन होँ वो देखो संजे लाइट्स आउन कैसे होई दोनों जीब से बाहर आकर खड़े हो गए और तबी अनीता अपने घर से बाहर आई ये देखकर इंस्पेक्टर और हवलदार दोनों चक्रा गए हवलदार वही बेहोश हो गया संजे, संजे, उटो संजे बहुत, बहुत, सर बहुत है इंस्पेक्टर ने हवलदार को जीब में बिठाया और खुद अनीता के घर की ओर चलने लगा इंस्पेक्टर ने दर्वाजे का ताला खोला और अंदर गया अंदर जाते ही उसे जोर-जोर से जग़ने की आवाजे सुनाई दे रही थे मैंने कहा ना प्रिया, वो लड़का तुम्हारे लिए ठीक नहीं है मा, मैं उसे प्यार करती हूँ और उससे ही शादी करूँगी क्या इसी दिन के लिए तुम्हें पाल पोस्की इतना बड़ा किया था? वो मुझे नहीं मालूँ उस लड़के की तीन तीन शादियां हो चुकी है और तीन तलाब भी अब तक उससे तमजने वाली कोई मिली नहीं इसलिए और मा, हम दोनों एक दूसरे के लिए ही बने है वो तुम्हारे साथ भी वैसा ही करेगा जैसा उसने अपनी पहनी तीन दीडियों के साथ किया था मा, तू उसे नहीं जानती और वैसे भी, मैं उसके बच्चे की मा बनने वाली हूँ हे भगवान, ये तुमने क्या कर दिया अब मैं दुनिया को क्या मू दिखाऊंगी ये समाज मुझे बोलेगा मिन बाप की लड़की को मैं अच्छे संसकार नहीं दे पाई मा, आपको अब भी समाज की पड़ी है, मेरी नहीं मुझे तुम्हारी पड़ी है और तुम्हे इस समाज में ही रहना है इसलिए हम कल ही अबोर्शन करवाएंगे मैं अबोर्शन नहीं करवाओंगी तुझे कराना पड़ेगा नहीं करवाओंगी प्रिया, तुझे करना पड़ेगा वरना मैं वरना क्या? आप मुझे मार देंगी हाँ मेरी प्यारी बंची फिर अनीता ने खुद को भी चाकू मार लिया ये सब इंस्पेक्टर ने अपनी आँखों से देखा और फिर इंस्पेक्टर विहोश हो गया अगली सुभा जब इंस्पेक्टर को होश आया तब उसे समझ नहीं आ रहा था कि उसके साथ क्या हुआ उसे मर्डर कैसे और क्यों हुआ वो तो पता चल गया था लेकिन वो फाइल में क्या लिखता कि अनीता और प्रिया के भूत ने उसे ये बताया अब भी इस घर में अकसर अनीता और प्रिया जगडती हैं पर उसी डर के बारे रात में अपने घरों से बाहर नहीं निकलते और ये घर दिल्ली की हॉंटिट जगाहों में गिना जाता है